Hello everyone, welcome back to my channel Indo Canadian Desi. I hope आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। तो गाइस 2024 की Canada में शुरुआत थोड़ी अजीब सी हुई है क्योंकि ऑलरेडी हाई इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन तो लोगों को परेशान कर ही रही है एंड इसके रिस्पॉन्स में जो एम्प्लॉयर्स हैं टेक्निकल और फाइनेंशियल सेक्टर में उन्होंने काफी ले ऑफ्स भी शुरू कर दिए। तो अर्ली 2024 में भी काफी well known companies like Xerox, Google, Amazon, Salesforce, काफी और कंपनीज ने भी मल्टीपल lay offs करे हैं एंड रिसेंटली अभी बेल Canada ने भी ऑलमोस्ट 4800 एम्प्लॉयज को let go करा है। It's already difficult to sustain your day to day expenses and उसके बाद अगर ले ऑफ uh, जैसी चीज हो जाए तो वो आपको बहुत ज्यादा अफेक्ट करती है emtionally, financially and mentally as well. अब ले ऑफ्स भी दो तरह के होते हैं। एक होता है परमानेंट ले ऑफ जिसमें they are permanently letting you go कि आपका वापस जॉब मिलने का कोई सीन नहीं है। सेकंड होता है टेम्पररी ले ऑफ कि अगर कंपनी को लग रहा है कि अभी उनको थोड़ी कॉस्ट कटिंग करनी पड़ेगी तो maybe temporary six months two months के लिए वो आपको let go करते हैं, they call you back in your same job position. इसके अलावा ले ऑफ और टर्मिनेशन का फर्क भी समझते हैं। ले ऑफ होता है जब कंपनी आपको let go कर रही है, आपको जॉब से निकाल रही है without any fault of yours. और टर्मिनेशन होता है कि अगर आपकी फॉर एग्जांपल आपकी कोई परफॉर्मेंस प्रॉब्लम थी या फिर आपकी कोई और आपकी गलती की वजह से आपकी जॉब जा रही है। तो इस वीडियो में हम जो भी बात कर रहे हैं वो ले ऑफ के अराउंड बात कर रहे हैं कि अगर ले ऑफ होता है और आप उसके विक्टिम बनते हैं तो आपके नेक्स्ट स्टेप्स क्या होने चाहिए। चलिए अब बात करते हैं कि अगर आप या फिर आपके नोन में कोई है जो ले ऑफ का विक्टिम बने हैं तो स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस क्या होनी चाहिए, आपको क्या करना चाहिए उसके बाद। सबसे पहले तो let it process. I know it can be really hard, काफी डिसहार्टनिंग होता है। आप एक कंपनी के लिए दिल जान से शिद्दत से काम करते हैं and all of a sudden they will let you go. So इसको प्रोसेस करने में भी थोड़ा टाइम लगता है। सो वंस आपका माइंड थोड़ा कूल पोजीशन में आ जाता है उसके बाद आपने अपने एम्प्लॉयर से कुछ डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करने होते हैं जिसमें से एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है record of employment. Record of employment में आपका एम्प्लॉयर आपको स्टेट करेगा कि आपके जो भी अवेलेबल बेनिफिट्स हैं वो कब तक आपके पास अवेलेबल हो। उसके बाद जो आपका लास्ट पे चेक है, जो आपकी लास्ट सैलरी है वो आपको कब रिसीव होगी। रिकॉर्ड ऑफ एम्प्लॉयमेंट काफी इंपॉर्टेंट होता है, मैं आगे वीडियो में भी बताऊंगा कि किस चीज के लिए उसकी जरूरत होती है। तो it's always good to request for record of employment from your employer. Second सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अपने एम्प्लॉयर से पूछिए कि आप severance pay के लिए क्वालिफाई करते हैं, अगर हाँ तो आपको कितनी severance pay मिलेगी और कब स्टार्ट होगी वो। अब severance pay क्या होती है? अगर आपने किसी भी एम्प्लॉयर के लिए एक साल के ऊपर लगातार काम करा है तो मोस्टली आप severance pay के लिए क्वालिफाई करते हैं। अब हर प्रोविंस में डिफरेंट क्राइटेरिया हो सकता है severance pay का, बट एक मोटा मोटा जनरल आपको आइडिया दे देता हूं कि अगर आपने जितने भी साल काम करा है उसके हर साल की एक हफ्ते की पे आपको एज severance pay मिलती है and it can not be more than 26 weeks. तो ये जो क्राइटेरिया के हिसाब से आपको severance pay मिलती है, तो ये आपको अपने एम्प्लॉयर से चेक करना होता है और अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो आप किसी लॉयर को भी रीच आउट कर सकते हैं। ऑल्सो याद रखिए जो severance pay है उसके आगे भी जो मैं बात करूंगा, जो भी बेनिफिट अगर आपको मिलते हैं वो सिर्फ तब मिलते हैं अगर आप ले ऑफ हुए हैं, जिसका मतलब आपकी कोई गलती नहीं है कि आपको जॉब से निकाला गया। बट अगर आपकी गलती की वजह से आपको जॉब से निकाला गया, आपकी परफॉर्मेंस पुअर थी या फिर कोई और रीजन था, तो उसमें आप severance pay या फिर कोई और बेनिफिट के लिए एलिजिबल नहीं होते। severance pay के बाद अपने एम्प्लॉयर से जरूर चेक करिए कि क्या पता वो कोई एडिशनल कॉम्पनसेशन भी ऑफर करते हो, लाइक एजुकेशन अलाउंस और anything else. There is no harm in always checking with them and asking if any other benefit can be provided to you. अब severance pay के एडिशन में एक और बेनिफिट है जो आप क्लेम कर सकते हैं, वो है employment insurance. अब ये भी खाली ले ऑफ के सिनेरियो में ही आप ले सकते हैं जहां पे आपकी गलती नहीं है। इसको हम शॉर्ट फॉर्म में ईआई भी कहते हैं, जो कि मोस्टली अगर आप यहाँ पे जॉब करते हैं या फिर आप कोई भी इनकम अर्न करते हैं तो उसमें आपका ईआई employment insurance या फिर सीपीपी कैनेडियन पेंशन प्लान हमेशा आपके चेक में आपकी इनकम में से काटा जाता है। तो यही ईआई है जो आप क्लेम करते हैं जब आपकी जॉब चली जाती है। ये आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं या फिर थ्रू फोन अप्लाई कर सकते हैं। मैं एक लिंक भी नीचे प्रोवाइड कर दूंगा जहां पे आप जाके इस बारे में और इन्फॉर्मेशन पता लगा सकते हैं। ये अप्लाई करने के लिए जो काफी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है वो है रिकॉर्ड ऑफ एम्प्लॉयमेंट, जिसके बारे में हमने वीडियो की स्टार्टिंग में भी बात करी थी, जो कि आपको अपने एम्प्लॉयर से कलेक्ट करना होता है। मोस्ट केसेस में जो एम्प्लॉयर हैं वो खुद भी आपके ईआई के लिए रिपोर्ट करने के लिए वो रिकॉर्ड ऑफ एम्प्लॉयमेंट भेज देते हैं, but just to make sure कि अगर ऐसा ना हो तो आप खुद भी उनसे रिकॉर्ड ऑफ एम्प्लॉयमेंट रखें कि अगर आपको ईआई क्लेम में वो सबमिट करना पड़ता है। और जब ईआई क्लेम करने की बात आती है, जब भी आपका फाइनल डे है जॉब का, कोशिश करिए जल्दी से जल्दी ईआई अप्लाई करिए, चार वीक्स से ज्यादा डिले ना करिए अप्लाई करने में, नहीं तो ईआई मिलने में भी दिक्कत हो सकती है। तो आपको ईआई का एक जनरल आइडिया दे देता हूं कि आप कितना एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आपको पैसा मिलेगा और कब तक मिलेगा। तो ईआई में आप मोस्टली 26 बाई वीकली या फिर मैक्सिमम वन ईयर तक आप क्लेम कर सकते हैं। एंड जो इसमें आपको पैसा मिलता है वो डिपेंड करता है आप जब ले ऑफ हुए उस टाइम पे आपकी लास्ट पोजीशन में आपकी इनकम कितनी थी। जब आप ईआई क्लेम करते हैं तो समवेयर अराउंड 55% ऑफ योर लास्ट इनकम आपको वो मिल, या फिर मैक्सिमम ऑफ 573 डॉलर पर वीक। तो यही कुछ पॉइंट्स है जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाहता था। लेट्स होप इसकी आपको जरूरत ना पड़े। मैं तो ये बोलूंगा जिस भी जॉब में है just keep your head down, keep working hard, कोशिश करिए जॉब अपनी रिटेन करिए, खर्चे अपने लिमिटेड रखिए, क्योंकि हू नोज आने वाले टाइम में क्या होने वाला है। तो चलिए आज का वीडियो यही खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करना भी मत भूलिएगा। So that's it for now. I'll be back later with another video. For now, signing out, Indo Canadian Desi.